दोस्तों नमस्कार, Baaten Sahitya ki चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों एग्ज़ाम डेट जारी हो चुकी है और एग्ज़ाम में सफलता के लिए आप प्रयास कर रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखने का प्रयास करें जो पूर्व में जारी हो चुके हैं और जो वर्तमान में आगे जारी हो रहे हैं, उन सभी वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा देखें, शेयर करें और समझने का प्रयास करें, जिससे कि आप एग्ज़ाम में सफल हो सकें। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं Science Crash Course के अगले चैप्टर बल और गति के नियम महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर के रूप में। दोस्तों प्रश्नों की शुरुआत करें उससे पहले हम बल के बारे में जान लें। vigyan में अगर हम बात करते हैं तो किसी वस्तु पर हम धक्का लगाते हैं, यानी उसका अभिकर्षण होता है, या फिर खिंचाव अपकर्षण होता है, ऐसी स्थिति को हम बल कहते हैं। बल अन्योन्य क्रिया के कारण लगते हैं। कोई आदमी स्थिर कार के पीछे खड़ा है, अब अगर आदमी कार को धक्का लगाना प्रारंभ करता है तो वह उस पर बल लगाता है। कार लगाए गए बल की दिशा में गति करना प्रारंभ कर सकती है। हम एक स्थिति और इसमें देखें कि दो लड़के एक दूसरे को धक्का देते हैं, या हम देखें कि कुछ लड़के आपस में युग्म बनाकर एक दूसरे को खींचने का प्रयास करते हैं। इन उदाहरणों से ये निष्कर्ष निकलता है कि बल लगने के लिए कम से कम दो वस्तुओं में अन्योन्य क्रिया होनी आवश्यक है। तो हम कह सकते हैं कि दो वस्तुओं के बीच अन्योन्य क्रिया के कारण उनके बीच बल लगता है। तो पहला प्रश्न है दोस्तों हमारा, पेनल्टी किक में किक लगाने से पहले जब गेंद विराम अवस्था में होती है तब उसकी चाल होती है? उत्तर शून्य। दोस्तों पेनल्टी किक लेते समय खिलाड़ी गेंद पर बल लगाता है। किक लगने से पहले गेंद विराम अवस्था में थी, यानी रुकी हुई थी, और इसकी चाल जो थी वो शून्य थी। जब बल ने गेंद को गोल की ओर गति प्रदान की, यानी बल उस पर लगाया गया, यदि गोलकीपर गेंद को रोकने में सफल हो जाता है तो इसकी चाल शून्य हो जाती है, यानी वह उसको रोक लेगा तो वो वहीं की वहीं रुक जाएगी। इस प्रकार किसी वस्तु पर लगाए गए बल द्वारा उसकी चाल बदली जा सकती है। यदि लगाया गया बल गति की दिशा में है तो वस्तु की चाल बढ़ जाती है, और यदि बल वस्तु की गति की दिशा के विपरीत दिशा में लगाया जाए तो फिर वस्तु की चाल कम हो जाती है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बल वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन कर सकता है। प्रश्न संख्या दो, किसी वस्तु पर एक ही दिशा में लगाए गए बल आपस में उत्तर जुड़ जाते हैं। प्रश्न संख्या तीन, यदि किसी वस्तु पर दो बल विपरीत दिशा में कार्य करते हैं तो इस पर लगने वाला कुल बल दोनों बलों के उत्तर अंतर के बराबर होता है। प्रश्न संख्या चार, किसी वस्तु की चाल अथवा उसकी गति की दिशा अथवा दोनों में होने वाले परिवर्तन को व्यक्त किया जाता है। उत्तर, गति की अवस्था परिवर्तन से। दोस्तों, यहाँ पे कुछ स्थितियाँ हम देखें, हम एक एग्जाम्पल के द्वारा इसको समझने का प्रयास करते हैं कि आखिर बल का प्रभाव किस प्रकार पड़ता है। एक गेंद लेकर उसे हम टेबल पर स्थिर रख देते हैं और उसे हल्का सा धक्का देते हैं। मेज पर एक कागज़ का टुकड़ा रख देते हैं, उसे फूंक मारते हैं। हवा द्वारा बल लगने पर स्थिर पत्ते टहनियाँ हिलने लगती है। फुटबॉल को किक लगाने पर वह गतिशील हो जाती है। बल वस्तु की स्थिति में परिवर्तन कर सकता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि इन सभी स्थितियों में बल लगाने पर स्थिर वस्तु गतिशील हो सकती है। एक दूसरी स्थिति हम देखें कि एक गेंद को फर्श पर लुढ़काएं और हाथ से गति करती हुई गेंद पर उसकी गति की दिशा में हम हल्का सा बल लगा दें। क्या हम कहें कि एक व्यक्ति गाड़ी खींच रहा हो और दूसरा व्यक्ति अगर उसके पीछे से धक्का लगा रहा हो, तो हम देखते हैं कि चाहे हम गेंद को लुढ़काने की बात करें और उस पर धक्का मारने की बात करें या फिर गाड़ी को धक्का मारने की बात करें, दोनों ही परिस्थितियों में गति की दिशा में बल लगाने पर इनकी गति बढ़ जाती है। इस प्रकार गतिशील वस्तुओं पर गति की दिशा में बल लगाने पर उसकी गति में वृद्धि हो जाती है। तीसरी स्थिति हम और देखें इसमें कि मान लीजिए दो मित्र एक भारी वस्तु को विपरीत दिशा में धक्का दे रहे हैं, या हम कहें कि रस्साकसी का खेल आपने देखा होगा, दो टोलियां एक रस्से को विपरीत दिशा में खींचती है और दोनों टोलियों के जो सदस्य हैं वो रस्से को अपनी अपनी दिशा में खींचने का प्रयास करते हैं। दोनों स्थितियां स्पष्ट करती है कि गति के विपरीत दिशा में बल लगाने पर गतिशील वस्तुओं की गति कम हो जाएगी, यानी एक दूसरे जब वो खींचेंगे अपनी अपनी तरफ तो बल दोनों तरफ खिंचता हुआ जाएगा और इस तरह से गतिशील वस्तु जो है उसकी स्थिति ऐसी होगी कि उसकी गति में कमी हो जाएगी। प्रश्न संख्या पाँच, बल द्वारा उत्तर किसी वस्तु को विराम अवस्था से गति में ला सकते हैं, गतिशील वस्तु की चाल में परिवर्तन कर सकते हैं, गतिशील वस्तु की दिशा में परिवर्तन कर सकते हैं तथा वस्तु की आकृति में परिवर्तन कर सकते हैं।
तो बल लगाने पर ये सारे कार्य हो सकते हैं कि या तो विराम अवस्था को हम गति में ला सकते हैं, उसकी चाल परिवर्तन कर सकते हैं, या फिर उसकी दिशा परिवर्तन कर सकते हैं, या फिर हम उसकी आकृति में भी परिवर्तन ला सकते हैं। ये सारे प्रभाव जो हैं वो बल द्वारा उत्पन्न हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखते हैं, बल का एसआई मात्रक है। उत्तर, न्यूटन। दोस्तों, बल का एसआई मात्रक न्यूटन प्रसिद्ध वैज्ञानिक सर आइजैक न्यूटन के नाम पर यह पड़ा और इसे न्यूटन कहा गया। अगला प्रश्न, एक न्यूटन बराबर है। उत्तर, दस की घात पाँच डाइन। अगला प्रश्न, एक पाउंडल बराबर होता है। उत्तर, तेरह हज़ार आठ सौ पच्चीस पॉइंट सात डाइन के बराबर। अगला प्रश्न, व्यक्ति की मांसपेशियों के क्रिया स्वरूप लगने वाले बल को कहते हैं। उत्तर, पेशीय बल। अगला प्रश्न, पेशीय बल को कहते हैं। उत्तर, संपर्क बल। दोस्तों, अगर हम बलों के प्रकारों की बात करें यहाँ पर, तो बल संपर्क बल और असंपर्क बल दो प्रकार के बलों के अंदर बांटा जा सकता है। और अगर हम संपर्क बल की ही बात करें तो संपर्क बल कई बलों में बांटा जा सकता है, जैसे पेशीय बल, घर्षण बल, सीमांत घर्षण बल, सर्पी घर्षण, लोटनी घर्षण आदि संपर्क बल के उदाहरण हैं। जबकि चुंबकीय बल, स्थिर वैद्युत बल, गुरुत्वाकर्षण बल आदि असंपर्क बल के उदाहरण हैं। दोस्तों, हम जब पेशीय बल की बात करते हैं तो हम सामान्यतः कहते हैं कि किसी वस्तु पर बल लगाने के लिए व्यक्ति के शरीर का वस्तु के साथ संपर्क होना चाहिए। संपर्क किसी छड़ी या रस्सी की सहायता से भी हो सकता है। जब व्यक्ति किसी वस्तु, पानी की बाल्टी को उठाता है तो बल उसके शरीर की मांसपेशियों द्वारा लगता है और व्यक्ति की मांसपेशियों के क्रिया स्वरूप लगने वाले बल को ही पेशीय बल कहा जाता है। पेशीय बल ही व्यक्ति को अपने सभी क्रियाकलापों को करने के योग्य बनाता है। हम यहाँ यह भी कह सकते हैं कि न केवल मनुष्य बल्कि पशु भी अपने शारीरिक क्रियाकलापों तथा अन्य कार्यों को करने के लिए पेशीय बल का उपयोग करता है। हम बैल, घोड़े, गधे, ऊंट आदि पशु जो हमारे लिए विभिन्न कार्य करते हैं उन्हें देखते हैं, सभी पेशीय बल का उपयोग करते हैं। पेशीय बल तभी लगाया जा सकता है जब पेशियां किसी वस्तु के संपर्क में हो, इसीलिए इसे संपर्क बल भी कहा जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों, दो सतहों के बीच संपर्क के कारण उत्पन्न बल को कहते हैं। उत्तर, घर्षण बल। घर्षण बल गतिशील वस्तुओं पर लगता है और इसकी दिशा सदैव गति की दिशा के होती है, विपरीत। अगला प्रश्न, घर्षण बल सदैव लगाए गए बल का करता है। उत्तर, विरोध। प्रश्न संख्या चौदह, यदि किसी वस्तु के पृष्ठ रुक्ष अर्थात खुरदरे हो तो बल लगाना पड़ता है। उत्तर, अधिक। दोस्तों, यहाँ पर अगर हम घर्षण बल की बात करें तो कोई भी वस्तु जो किसी अन्य वस्तु के पृष्ठ पर गति कर रही होती है उस स्थिति में भी बंद हो जाती है जब उस पर कोई भारी बल न लगाया हो और अंततः वह रुक जाती है। आप फर्श पर भी कोई चीज़ देखते हैं, मान लीजिए आप बॉल ही लुढ़का रहे हैं, तो बॉल को जब आप लुढ़काते हैं तो कुछ समय पास लुढ़कती लुढ़कती वह कुछ समय पश्चात रुक जाती है। इसी तरह से किसी कार या स्कूटर के इंजन को बंद कर देने पर भी वह कुछ समय बाद रुक जाता है। नाव की, नाव भी खेना बंद कर देने पर कुछ दूर चलकर रुक जाती है। केले के छिलके कदम पड़ते ही फिसल जाते हैं। किसी चिकने तथा गीले फर्श पर चलना कठिन होता है। इन सभी उदाहरणों में हम देखते हैं कि वस्तुओं की गति की अवस्था में परिवर्तन का कारण घर्षण बल है। घर्षण बल दो सतहों के बीच संपर्क के कारण उत्पन्न होता है, इसलिए यह भी संपर्क बल का एक उदाहरण है। घर्षण बल सभी गतिशील वस्तुओं पर लगता है और इसकी दिशा सदैव गति की दिशा के विपरीत होती है। बाईं दिशा में बल लगाते हैं तो घर्षण बल दाईं दिशा में कार्य करता है और यदि दाईं दिशा में बल लगाते हैं तो फिर घर्षण बल बाईं दिशा में कार्य करता है। तो हम कह सकते हैं कि घर्षण बल सदैव ही लगाए गए बल का विरोध करता है। घर्षण संपर्क में आने वाले दो पृष्ठों की अनियमितताओं के कारण होता है। ऐसे पृष्ठ जो देखने में बहुत चिकने लगते हैं, उनमें बहुत सारी सूक्ष्म अनियमितताएं होती हैं। दो पृष्ठों की अनियमितताएं एक दूसरे के भीतर धंस जाती है। जब एक पृष्ठ पर दूसरे पृष्ठ को गति कराने का प्रयास किया जाता है तो अंतःबंधन पर पार करने के लिए कुछ बल लगाना पड़ता है। खुरदरे पृष्ठों पर यह अनियमितताएं अधिक संख्या में होती है। यदि पृष्ठ खुरदरा हो तो घर्षण बल अधिक लगता है और यदि पृष्ठों को बलपूर्वक दबाएं तो घर्षण में वृद्धि हो जाती है। प्रश्न संख्या पंद्रह, किसी रुकी हुई वस्तु को विराम से गति प्रारंभ करने की स्थिति में घर्षण पर पार पाने के लिए वस्तु पर लगाया जाने वाला बल कहलाता है। उत्तर, स्थैतिक घर्षण। दोस्तों, एक ईंट को मेज पर रखकर अपनी अंगुली से इसे धकेलने का जब हम प्रयास करते हैं तो हम देखते हैं कि प्रारंभ में बल का मान कम होता है तो ईंट खिसकती नहीं है, लेकिन जैसे जैसे हम ईंट पर बल को बढ़ाते जाते हैं घर्षण बल भी साथ साथ बढ़ता जाता है और एक स्थिति में जब हम लगाए गए बल को एक सीमा में अधिक बढ़ा देते हैं तो ईंट खिसकने लगती है। तो हम कह सकते हैं कि किसी रुकी हुई वस्तु को विराम से गति प्रारंभ करने की स्थिति में घर्षण पर पार पाने के लिए वस्तु पर लगाए जाने वाला बल स्थैतिक घर्षण कहलाता है। यही स्थैतिक घर्षण की माप होती है। प्रश्न संख्या सोलह, किसी वस्तु की गति आरंभ करने की अपेक्षा पहले से ही गतिमान वस्तु की गति बनाए रखना होता है। उत्तर सरल। प्रश्न संख्या सत्रह, रोलरों एवं पहियों पर गति करने वाली वस्तुओं की स्थिति में घर्षण को कहते हैं लोटनी घर्षण। प्रश्न संख्या अठारह, छत के पंखे तथा साइकिलों में धुरी तथा हब के बीच बाल बेयरिंग का उपयोग उदाहरण है। उत्तर, लोटनी घर्षण का। दोस्तों, अगर हम लोटनी घर्षण की बात करें तो रोलर, पहिए पर गति करने वाली वस्तुओं की स्थिति में घर्षण को जब एक वस्तु किसी दूसरी वस्तु के पृष्ठ पर लुढ़कती है तो उसकी गति के प्रतिरोध को लोटनी घर्षण कहा जाता है। लोटन घर्षण किसी वस्तु का दूसरी वस्तु पर सरकने की तुलना में लोटन करना सदैव आसान होता है। इसी कारण रोलर से सामान खींचना सुविधाजनक होता है। लोटनी घर्षण सर्पी घर्षण से कम होता है, इसलिए अधिकांश मशीनों में सर्पण को बाल बेयरिंग के उपयोग द्वारा लोटन में प्रतिस्थापित किया जाता है। प्रश्न संख्या 19, घर्षण कम करने वाले पदार्थों को कहते हैं। उत्तर, स्नेहक। दोस्तों, यहाँ पर हम अगर कुछ स्थितियों की बात करें तो आप देखते हैं कि घर में भी कई बार दरवाज़ों के जो कब्जे होते हैं उनमें तेल की अगर कुछ हम बूंदें डाल देते हैं तो दरवाज़ा सहज ही घूमने लगता है और आवाज़ नहीं करता है। कैरम बोर्ड पर खेलते समय हम उस पर पाउडर डाल देते हैं। साइकिल तथा मोटर के मैकेनिक मशीनों के गतिशील भागों के बीच ग्रीस लगाते हैं। ये सभी परिस्थितियाँ दक्षता में वृद्धि के लिए घर्षण को कम करती हैं। जब तेल, ग्रीस या ग्रेफाइट को किसी मशीन के गतिशील पुर्जों के मध्य लगाते हैं तो वहाँ इनकी एक पतली परत बन जाती है। इससे गतिशील पृष्ठ सीधे ही एक दूसरे को रगड़ नहीं पाते हैं। घर्षण कम करने वाले पदार्थों को ही हम स्नेहक कहते हैं। कुछ मशीनों में घर्षण कम करने के लिए स्नेहक के रूप में तेल के स्थान पर गतिशील पुर्जों के बीच वायु की गद्दी का भी उपयोग किया जाता है। पृष्ठों पर पॉलिश करके अथवा अत्यधिक मात्रा में स्नेहक पदार्थों का उपयोग करके घर्षण को घटाकर शून्य नहीं किया जा सकता है। घर्षण कभी भी पूर्णतः समाप्त नहीं होता है। कोई पृष्ठ पूर्णतः चिकना नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ अनियमितताएं अवश्य होती रहती है। अगला प्रश्न है कि तरलों पर लगाए गए घर्षण बल को क्या कहा जाता है? उत्तर है कर्षण। दोस्तों, vigyan में गैसों तथा द्रवों को एक ही नाम तरल दिया गया है। तरल इनसे होकर गति करने वाली वस्तुओं पर घर्षण बल लगाते हैं। तरलों द्वारा जो घर्षण बल लगाया जाता है उसे कर्षण कहा जाता है। किसी तरल पर लगने वाला घर्षण बल उसकी तरल के सापेक्ष गति पर निर्भर करता है। घर्षण बल वस्तु की आकृति तथा तरल की प्रकृति पर भी निर्भर करता है।
अगर हम पक्षियों की बात करें, मछलियों की बात करें तो ये तरल में गति करती है। इनके शरीर का विकास इस प्रकार हुआ है कि तरल में गति करते समय घर्षण पर पार पाने में इनकी ऊर्जा का क्षय यथासंभव कम हो। वायुयान की आकृति तथा किसी पक्षी की आकृति में समानता होती है। सभी वाहनों के डिज़ाइन इस प्रकार बनाए जाते हैं कि तरल घर्षण कम हो पाए। प्रश्न संख्या 21, घर्षण के लाभ हैं। उत्तर, घर्षण चलने में सहायता करता है। घर्षण के बिना भवन निर्माण नहीं हो सकता है। माचिस की तिल्ली में आग लगना घर्षण के कारण होता है। वाहनों के पहियों में चलने व घूमने में घर्षण का प्रयोग होता है। ब्रेक द्वारा वाहन को रोकना घर्षण के कारण। पट्टे या चेन द्वारा मोटर से मशीन को घूर्णन ऊर्जा, दीवार या लकड़ी में कील, पेन या पेंसिल को हाथ से पकड़ना, रस्सी के गांठ बांधना, ये सब घर्षण बल के लाभ हैं। घर्षण से हानियाँ क्या क्या हैं? तो अगला प्रश्न है घर्षण की हानियाँ। मशीन की दक्षता घट जाती है। 20% ईंधन घर्षण बल के कारण अधिक व्यय होता है। इसी तरह से वस्तुएं भी घिस जाती है, जैसे पेच, बॉल बेयरिंग, जूतों के सोल आदि घिस जाते हैं। मशीन की कार्यक्षमता में बाधा उत्पन्न होती है। प्रश्न संख्या 23, किसी द्रव का वह गुण जिसके कारण वह द्रव में छोड़ी गई किसी वस्तु पर ऊपर की ओर एक बल लगाता है, उसे कहते हैं। उत्तर, उत्प्लावकता। दोस्तों अगला प्रश्न, द्रव में वस्तु पर दो बल कार्यरत होते हैं, वह हैं। उत्तर, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल और पानी का उत्प्लावन बल। प्रश्न संख्या 25, यदि वस्तु का भार उत्प्लावन बल से अधिक है तो वस्तु पानी में उत्तर डूब जाएगी। प्रश्न संख्या 26, यदि वस्तु का भार उत्प्लावन बल से कम है तो वस्तु पानी में उत्तर आंशिक रूप से डूबकर तैरेगी। प्रश्न संख्या 27, यदि वस्तु का भार उत्प्लावन बल के बराबर है तो वस्तु पानी में उत्तर पूरी डूबकर तैरेगी। दोस्तों यहाँ पे हम उत्प्लावकता की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि लोहे तथा स्टील से निर्मित जलयान समुद्र में नहीं डूबता, लेकिन उतने ही भार का लोहा और स्टील चादर के रूप में हो तो वह डूब जाते हैं। पानी के पृष्ठ पर रखने पर लोहे की कील डूब जाती है, किंतु कॉर्क तैरता रहता है। इस प्रकार किसी द्रव का वह गुण जिसके कारण वह द्रव में छोड़ी गई किसी वस्तु पर ऊपर की ओर एक बल लगाता है, उत्प्लावकता कहलाता है। द्रव में वस्तु के दो बल कार्यरत होते हैं। प्रथम तो वस्तु पर पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, वस्तु का भार नीचे की ओर, तथा द्वितीय वस्तु पर पानी का उत्प्लावन बल ऊपर की ओर। तो किसी वस्तु का पानी में डूबना या तैरना दोनों बलों के सापेक्षिक मानों के ऊपर निर्भर करता है।
यदि वस्तु का भार उत्प्लावन बल से अधिक है तो वस्तु पानी में डूब जाएगी। यदि वस्तु का भार उत्प्लावन बल से कम है तो वस्तु पानी में आंशिक रूप से डूबकर तैरती रहेगी। और यदि वस्तु का भार उत्प्लावन बल के बराबर है तो फिर वस्तु पानी में पूरी तरह डूबकर और तैरती रहेगी। तो ये उत्प्लावकता का गुण है। प्रश्न संख्या 28, वस्तु पर लगे उत्प्लावन बल को किस सिद्धांत के नाम से जाना जाता है? उत्तर, आर्किमिडीज का सिद्धांत। प्रश्न संख्या 29, जलयानों और पनडुब्बियों के डिजाइन निर्माण में किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? उत्तर, आर्किमिडीज का सिद्धांत। प्रश्न संख्या 30, दूध की शुद्धता मापी जाती है। उत्तर, लैक्टोमीटर से। प्रश्न संख्या 31, द्रवों का घनत्व ज्ञात किया जाता है। उत्तर, हाइड्रोमीटर से। प्रश्न संख्या 32, लैक्टोमीटर तथा हाइड्रोमीटर किस सिद्धांत पर आधारित है? आर्किमिडीज का सिद्धांत। दोस्तों, यहाँ आर्किमिडीज के सिद्धांत की अगर हम बात करें तो जब किसी वस्तु को किसी तरल में पूर्ण या आंशिक रूप से डुबोया जाता है तो वह ऊपर की दिशा में एक बल का अनुभव करती है जो वस्तु द्वारा हटाए गए तरल के भार के बराबर होता है। यह बल उत्प्लावन बल कहलाता है और इसे हम आर्किमिडीज का सिद्धांत कहते हैं। अगर हम आर्किमिडीज के सिद्धांत के उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग हम इस प्रकार कह सकते हैं कि यह पदार्थों का आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए उपयोगी है। यह जलयानों और पनडुब्बियों के डिज़ाइन निर्माण में प्रयोग किया जाता है। यह लैक्टोमीटर, जिसे हम दुग्ध मापी भी कहते हैं, तथा हाइड्रोमीटर आर्किमिडीज के सिद्धांत पर ही कार्य करते हैं और बर्फ़ का पानी में तैरना भी इस सिद्धांत के द्वारा हम समझ सकते हैं। आइए दोस्तों आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या 33, दो चुंबकों के समान ध्रुव एक दूसरे को करते हैं। उत्तर, प्रतिकर्षित। प्रश्न संख्या 34, एक आवेशित वस्तु द्वारा किसी दूसरी आवेशित अथवा अनावेशित वस्तु पर लगाया गया बल कहलाता है। उत्तर, स्थिर वैद्युत बल। प्रश्न संख्या 35, गुरुत्व बल है। उत्तर, आकर्षण बल। प्रश्न संख्या 36, नदियों में पानी नीचे की ओर किस बल के कारण बहता है? उत्तर, गुरुत्व बल के कारण। प्रश्न संख्या 37, धागे का एक टुकड़ा लेकर उसके एक सिरे पर छोटा पत्थर बांधकर धागे के दूसरे सिरे को पकड़कर पत्थर को वृत्ताकार पथ में घुमाते हैं तो केंद्र की ओर एक बल लगता है, उसे कहते हैं। उत्तर, अभिकेंद्र बल। प्रश्न संख्या 38, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा किस बल के कारण गति करता है?
उत्तर, अभिकेंद्र बल। प्रश्न संख्या उनचालीस, ग्रहों की गति को समझने हेतु भूकेंद्रीय मॉडल सर्वप्रथम किसने दिया? उत्तर, आर्यभट्ट ने। प्रश्न संख्या चालीस, दो द्रव्य कणों के मध्य लगने वाला आकर्षण बल कणों के द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती तथा उनके मध्य की दूरी वर्ग के होता है। उत्तर, व्युत्क्रमानुपाती। प्रश्न संख्या इकतालीस, F is equal to G M M upon D square, इस सूत्र में जी है। उत्तर, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक। प्रश्न संख्या बयालीस, उपयुक्त सूत्र में कैपिटल जी का मान है। उत्तर, six point six seven into ten की power minus eleven newton metre square प्रति किग्राम स्क्वायर। प्रश्न संख्या तियालीस, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान रहता है। उत्तर, सभी स्थानों पर समान। प्रश्न संख्या चौवालीस, पृथ्वी द्वारा चंद्रमा पर लगाए गए गुरुत्वीय बल का मान है। उत्तर, two point zero two into ten की पावर ट्वेंटी न्यूटन। प्रश्न संख्या पैंतालीस, जब वस्तु के वेग में परिवर्तन या त्वरण गुरुत्वीय बल के कारण होता है तो इसे कहते हैं। उत्तर, गुरुत्वीय त्वरण स्मॉल जी। प्रश्न संख्या छियालीस, गुरुत्वीय त्वरण का मात्रक है। उत्तर, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। प्रश्न संख्या सैंतालीस, गुरुत्वीय त्वरण का सूत्र है। उत्तर, small G is equal to capital G into M upon D square, जहाँ पर एम पृथ्वी का द्रव्यमान है, डी वस्तु की पृथ्वी के केंद्र से दूरी है और जी गुरुत्वीय त्वरण है और कैपिटल जी समानुपाती नियतांक है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक भी इसे कहा जाता है। अगला प्रश्न, पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण का मान है। उत्तर, 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अगला प्रश्न, चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण का मान है। उत्तर, 1.61 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अगला प्रश्न, चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण का कितना भाग है? उत्तर, एक बटा छः भाग। प्रश्न संख्या इक्यावन, पृथ्वी की त्रिज्या ध्रुवों से विषुवत वृत्त की ओर जाने पर। उत्तर, बढ़ती है। प्रश्न संख्या बावन, किसी भी ग्रह का गुरुत्वीय त्वरण निर्भर करता है। उत्तर, उस ग्रह के द्रव्यमान एवं व्यास पर। अगला प्रश्न, सौरमंडल के किस ग्रह का गुरुत्वीय त्वरण सर्वाधिक है? उत्तर, बृहस्पति। अगला प्रश्न, मुक्त रूप से गिरती हुई वस्तु का प्रारंभिक वेग होता है। उत्तर, शून्य। अगला प्रश्न, चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी के भार का होगा। उत्तर, एक बटा छः गुना। अगला प्रश्न, समय के साथ वस्तु की स्थिति में परिवर्तन को कहते हैं। उत्तर, गति। दोस्तों, वस्तुओं को देखकर हम पता लगा सकते हैं कि वे गतिशील है या स्थिर। उड़ती हुई चिड़िया, रेंगती हुई चींटी, चलती हुई बस, दौड़ते हुए बच्चे आदि गतिशील वस्तुओं की स्थिति समय के साथ परिवर्तित होती है। तो समय के साथ वस्तु की स्थिति में परिवर्तन को ही हम गति कहते हैं। अगला प्रश्न, कोई एथलीट खेल प्रतियोगिता में एक चक्रिका या गोले को फेंकता है तो वह उसे अपने हाथ में पकड़ता है तथा अपने शरीर को घुमाकर उसे कौन सी गति प्रदान करता है? उत्तर, वृत्तीय गति। दोस्तों, आपने कोल्हू के बैल को देखा होगा, उसकी गति चक्रीय झूले जैसी होती है। बिजली के पंखे की पंखुड़ियों पर अंकित किसी चिन्ह की गति, किसी घड़ी के सेकंड की सुई की गति आदि वर्तुल गति के उदाहरण हैं। जब कोई एथलीट खेल प्रतियोगिता में एक डिस्कस को या गोले को फेंकता है तो वह उसे अपने हाथ में पकड़ता है तथा अपने शरीर को घुमाकर उसे वृत्तीय गति प्रदान करता है। वृत्तीय गति के बहुत से चिर परिचित उदाहरण और भी हैं, जैसे कि चंद्रमा एवं पृथ्वी की गति, पृथ्वी के चारों ओर वृत्तीय कक्षा में घूर्णन करता हुआ एक उपग्रह, वृत्तीय पथ पर नियत चाल से चलता हुआ साइकिल सवार आदि वृत्तीय गति के उदाहरण हैं। तो हम कह सकते हैं कि जब कोई वस्तु एक निश्चित वृत्ताकार पथ में घूमती है तब यह गति वृत्ताकार गति कहलाती है। अगला प्रश्न, ऐसी गति जो एक निश्चित समय बाद दोहराई जाती है कहलाती है। उत्तर, आवर्त गति। अगला प्रश्न, आवर्त गति के उदाहरण है। उत्तर, किसी लोलक की गति, वृक्ष की शाखाओं का इधर उधर लहराना, झूला झूलते बच्चे की गति, सितार की डोरियों की गति, बजते समय ढोल के पृष्ठ की गति, ये सभी आवर्त गति के उदाहरण हैं। प्रश्न संख्या साठ, जिन भौतिक राशियों को व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है कहलाती है अदिश राशियां। अदिश राशियों के उदाहरण हैं। उत्तर, द्रव्यमान, समय, चाल, घनत्व, ऊर्जा, शक्ति आदि। प्रश्न संख्या बासठ, वे भौतिक राशियां जिनकी पूर्ण जानकारी के लिए परिमाण के साथ साथ दिशा के निर्देश भी आवश्यक होते हैं कहलाती हैं। उत्तर, सदिश राशियां। अगला प्रश्न, सदिश राशियों के उदाहरण हैं। उत्तर, बल, विस्थापन आदि। अगला प्रश्न, गतिशील वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी को कहते हैं। उत्तर, वस्तु की चाल। चाल का एसआई पद्धति में मात्रक है। उत्तर, मीटर प्रति सेकंड। अगला प्रश्न, चाल बराबर है। उत्तर, दूरी बटा समय। वस्तु द्वारा तय की गई दूरी बटा दूरी का तय करने में लगा समय। अगला प्रश्न, एक छात्र अपने वाहन से 100 किलोमीटर दूरी दो घंटे में तय करता है। छात्र के वाहन की औसत चाल है।
उत्तर 50 किलोमीटर प्रति घंटा। दोस्तों, यहाँ पे जो ऊपर वाला सूत्र है दूरी बटा समय, उसी सूत्र को यहाँ पर हम लगाएंगे तो दूरी की जगह 100 किलोमीटर आ जाएगा और बटा समय दो घंटे आ जाएगा। इस तरह से इसकी जो चाल है वो आ जाएगी 50 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल। प्रश्न संख्या अड़सठ, घड़ियों द्वारा मापा जा सकने वाला सबसे कम समय अंतराल है। तो उत्तर सेकंड। एक माइक्रो सेकंड सेकंड का भाग है। उत्तर दस लाखवां। प्रश्न संख्या सत्तर, एक नैनो सेकंड सेकंड का भाग है। उत्तर एक अरबवां। प्रश्न संख्या इकहत्तर, वाहनों द्वारा तय की गई दूरी मापता है। उत्तर ओडोमीटर। प्रश्न संख्या बहत्तर, वाहनों की चाल ज्ञात की जाती है स्पीडोमीटर द्वारा, जिसे हम चाल मापी भी कहते हैं। अगला प्रश्न, वायु में ध्वनि की चाल है। उत्तर 346 मीटर प्रति सेकंड। अगला प्रश्न, प्रकाश की चाल है। उत्तर तीन गुना दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। अगला प्रश्न, ध्वनि की चाल सर्वाधिक होती है। उत्तर ठोस में। अगला प्रश्न, ध्वनि की चाल सबसे कम होती है। उत्तर गैस में। प्रश्न संख्या सतहत्तर, गोलियां, जेट वायुयान किस चाल से चलते हैं? उत्तर पराध्वनिक चाल से। प्रश्न संख्या अठहत्तर, प्रतिध्वनि सुनने के लिए अवरोध की ध्वनि स्रोत से होनी चाहिए। उत्तर 17.2 मीटर अवश्य होनी चाहिए। अगला प्रश्न, किसी निश्चित दिशा में किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी को कहते हैं। उत्तर वस्तु का वेग। अगला प्रश्न, वेग ज्ञात करने का सूत्र है। उत्तर वेग बराबर दूरी या विस्थापन बटा समय। अगला प्रश्न, वेग का एसआई मात्रक है। उत्तर मीटर प्रति सेकंड। प्रश्न संख्या बयालीस, वह न्यूनतम वेग जिससे किसी वस्तु को पृथ्वी की सतह से ऊपर की ओर फेंके जाने पर वह गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाती है और वस्तु पृथ्वी पर वापस नहीं आती, कहलाता है। उत्तर पलायन वेग। अगला प्रश्न, पलायन वेग का मान है। उत्तर 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड। प्रश्न संख्या चौरासी, किसी भी वस्तु की गति के परिमाण का बोध कराती है। उत्तर चाल। अगला प्रश्न, किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को कहते हैं। उत्तर त्वरण। अगला प्रश्न, त्वरण बराबर है। उत्तर वेग में परिवर्तन बटा परिवर्तन में लगा समय। अगला प्रश्न, त्वरण का मात्रक है। उत्तर मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अगला प्रश्न, जब कोई वस्तु एक समान वेग से गतिमान है तो उस वस्तु का त्वरण होता है। उत्तर शून्य। अगला प्रश्न, यदि कोई वस्तु एक सरल रेखा में एक समान वेग से गति करती है तो उसका विस्थापन समय ग्राफ होता है।
उत्तर, सरल रेखा में। दोस्तों, यदि कोई वस्तु एक सरल रेखा में एक समान वेग से गति करती है तो उसका विस्थापन समय ग्राफ एक सरल रेखा होता है, जिसकी प्रवणता उस वस्तु की चाल बतलाती है। यदि समय अक्ष के साथ सरल रेखा का झुकाव अधिक है तो उसकी प्रवणता भी अधिक होती है, फलस्वरूप वस्तु की चाल भी अधिक होती है। अगला प्रश्न, गति का प्रथम समीकरण है। उत्तर, v is equal to U plus A T. दोस्तों, यहाँ पर u प्रारंभिक वेग है, a त्वरण है, t समय है सेकंड, और v अंतिम वेग है। अगला प्रश्न, गति का द्वितीय समीकरण है s is equal to U T plus half A T square. अगला प्रश्न, गति का तृतीय समीकरण है v square is equal to U square plus two A S. प्रश्न संख्या तिरानवे, यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है तो वह स्थिर अवस्था में ही बनी रहती है, या कोई वस्तु किसी निश्चित वेग से एक दिशा में गति कर रही है तो वह उसी वेग से उसी दिशा में गति करती है, जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता। यह है उत्तर न्यूटन की गति का प्रथम नियम। दोस्तों, न्यूटन ने बल एवं गति के बारे में गैलीलियो के विचारों को आगे विकसित किया। उन्होंने तीन मौलिक नियमों को प्रस्तुत किया जो किसी वस्तु की गति को वर्णित करते हैं। इन नियमों को न्यूटन की गति के नियमों के नाम से जाना जाता है। पहला नियम न्यूटन की गति का प्रथम नियम कहलाता है। इस नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है तो वह स्थिर अवस्था में बनी रहती है, और यदि कोई वस्तु किसी निश्चित वेग से एक दिशा में गति कर रही है तो वह उसी वेग से उसी दिशा में गति करती रहती है जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता है। किसी भी वस्तु की विराम अवस्था अथवा गति की अवस्था में परिवर्तन का वस्तु द्वारा विरोध किया जाता है। वस्तु के इस गुण को जड़त्व कहा जाता है। इस कारण न्यूटन के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम भी कहा जाता है, जो कि हमारा अगला प्रश्न है। प्रश्न संख्या चौरानवे कि न्यूटन की गति का प्रथम नियम अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो उत्तर, जड़त्व का नियम। दोस्तों, जड़त्व के नियम की अगर हम बात करते हैं तो जड़त्व को हम दो भागों में विभाजित कर सकते हैं यहाँ पर, स्थिर अवस्था में जड़त्व का नियम और गति अवस्था में जड़त्व का नियम। स्थिर अवस्था में जड़त्व के नियम की अगर हम बात करें तो इसके अनुसार यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है तो वह स्थिर अवस्था में बनी रहती है जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता है। जैसे हम कुछ एग्जाम्पल यहाँ देखें दोस्तों, मान लीजिए कोई स्थिर कार है या बस है, अचानक तेज चला देने पर उसमें बैठा यात्री पीछे की ओर धक्के का अनुभव करता है, तो ये किस कारण होता है? स्थिर जड़त्व के कारण। इस तरह से कंबल जिस पे गर्द लगी हुई होती है, दरियों को लटकाकर जब डंडे से प्रहार किया जाता है तो जो धूल के कण होते हैं वो पृथक पृथक हो जाते हैं। जो पहले स्थिर अवस्था में थे अब वो गतिशील अवस्था में आ गए। घोड़े पर सवार बैठा है तथा घोड़ा अचानक दौड़ना आरंभ कर देता है तो प्राय सवार पीछे की ओर गिर पड़ता है। ये भी स्थिर जड़त्व का नियम ही है। इसी तरह से फल लगे पेड़ की डाल को जब हिलाते हैं तो उससे फल गिरता है।
यह भी स्थिर जड़त्व का नियम है। तो ये जितने भी हमने एग्जाम्पल की बात की, ये सभी एग्जाम्पल स्थिर अवस्था के जड़त्व के नियमों की व्याख्या करते हैं। इसी तरह से अगर हम गति अवस्था के जड़त्व के नियम की व्याख्या करें तो इसके अनुसार यदि कोई वस्तु गति कर रही है तो वह समान वेग से सीधी रेखा में ही गति करती रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता है। गति की अवस्था में जड़त्व के जो उदाहरण हैं वो हम देख सकते हैं कि लंबी कूद के अंदर कोई खिलाड़ी कूदने से पहले तेज रफ्तार से दौड़ता हुआ आता है और कूदते समय जड़त्व के कारण उसके शरीर के सामने वाली गति बनी रहती है, अतः वह अधिक दूरी से दूरी तक कूदने में सफल हो जाता है। इसी प्रकार तेज रफ्तार से चलती हुई बस को ब्रेक लगाकर एकाएक रोका जाता है तो बस में बैठे यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं। वायुयान एवं वाहनों में जहां वेग में एकाएक परिवर्तन होने की संभावना होती है, यात्री सीट बेल्ट लगाते हैं। दोस्तों, इसलिए गाड़ी में जब भी हम ड्राइविंग करते हैं तो हम सीट बेल्ट का प्रयोग करते हैं और सीट बेल्ट का प्रयोग करना भी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर दोस्तों यही स्थिति सामने आती है कि गा-, गाड़ी जो होती है वो जब चल रही होती है तो एकाएक मान लीजिए ब्रेक लगाए जाते हैं, कोई गाड़ी दूसरी सामने आ जाए या कोई व्यक्ति सामने आ जाए, तो ऐसी स्थिति में एकाएक जब उस पर ब्रेक लगाते हैं तो हमारी गति के अंदर परिवर्तन होता है और उस गति के परिवर्तन से बचने के लिए ही हम सीट बेल्ट का प्रयोग करते हैं कि हमें हानि ना पहुंचे। तो ये जो हम सीट बेल्ट का प्रयोग करते हैं गाड़ी के अंदर, वो गति अवस्था में जड़त्व के नियम यानी न्यूटन की गति के पहले नियम के अनुसार ही हम ऐसा करते हैं। इसी प्रकार जब कोई व्यक्ति चलती हुई गाड़ी से कूदता है तब मुंह के बल आगे की ओर गिर जाता है। तो उसका कारण भी ये होता है कि गतिशील अवस्था के अंदर जब हम स्थिर अवस्था में आने का प्रयास करते हैं, रुकने का प्रयास करते हैं, कूदने का प्रयास करते हैं, तो ऐसी स्थिति में हम मुंह के बल आगे गिर जाते हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों, किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगने वाले असंतुलित बल की दिशा में बल के समानुपातिक होती है। यह है तो उत्तर है इसका दोस्तों न्यूटन की गति का द्वितीय नियम। दोस्तों, वस्तु के द्रव्यमान और वेग से संबंधित एक महत्वपूर्ण राशि है जिसका नाम संवेग है। संवेग नाम की इस राशि को न्यूटन ने प्रस्तुत किया था और किसी वस्तु का संवेग P उसके द्रव्यमान m और वेग v के गुणनफल के बराबर होता है। P is equal to M V. संवेग में परिमाण और दिशा दोनों होते हैं। इसकी दिशा वही होती है जो कि वेग की दिशा होती है। आगे हम बात करें दोस्तों प्रश्न संख्या छियानवे की, तो संवेग का मात्रक है उत्तर किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अगला प्रश्न, वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है। उत्तर अपकेंद्रण। अगला प्रश्न, एक जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो उत्तर रेखिक संवेग संरक्षण पर। दोस्तों, गति के अगर द्वितीय नियम की हम बात करें कि आखिर ये दैनिक जीवन में हम किस प्रकार देखते हैं गति के द्वितीय नियम को, तो हम बात करें अगर मान लीजिए क्रिकेट मैच की, आप सभी क्रिकेट मैच देखते होंगे। क्रिकेट मैच के दौरान मैदान में क्षेत्र रक्षक जो फील्डर होता है वो तेज गति से आ रही गेंद को लपकते समय हाथ पीछे की ओर खींचता है। आपने देखा होगा सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली, जितने भी खिलाड़ी हैं, आप मैच देखते होंगे। और जब वो कैच लेते हैं तो आपने देखा होगा कि कैच लेते समय हाथ को पीछे की ओर खींचते हैं। इसका कारण यह है दोस्तों कि क्षेत्र रक्षक जो है वो गेंद के वेग को शून्य करने में अधिक समय लगाता है। इस प्रकार गेंद जो होती है वो संवेग में परिवर्तन की दर उसकी कम हो जाती है और तेज गति से आ रही गेंद का प्रभाव जो होता है वो हाथ पर कम पड़ता है, जिसके कारण हाथ में लगती नहीं है और गेंद आसानी से पकड़ में आ जाती है। इसी तरह से ऊंची कूद वाले मैदान में हम देखते हैं कि खिलाड़ियों को कुशन या बालों पर कूदना होता है। ऐसा खिलाड़ियों के छलांग लगाने के बाद गिरने के समय को बढ़ाने के लिए किया जाता है और इस स्थिति में संवेग में परिवर्तन की दर कम हो जाती है। तो ये कुछ एग्जाम्पल हमने देखे जो कि रोज़मर्रा हम दैनिक जीवन में जिनको प्राय देखा करते हैं। तो ये एग्जाम्पल जो गति का द्वितीय नियम है उससे जुड़े हुए हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न संख्या निन्यानवे कि एक तोप दागे जाने पर प्रक्षेपित होती है। उत्तर, न्यूटन की गति के तृतीय नियम के कारण। दोस्तों, न्यूटन की गति का तीसरा जो नियम है वो क्रिया की प्रतिक्रिया का नियम है कि जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तब दूसरी वस्तु द्वारा भी पहली वस्तु पर तात्क्षणिक बल लगाया जाता है। ये दोनों बल परिमाण में सदैव समान लेकिन दिशा में विपरीत होते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि बल सदैव युगल रूप में होता है। ये बल कभी एक वस्तु पर कार्य नहीं करते बल्कि दो अलग-अलग वस्तुओं पर कार्य करते हैं। इन दोनों विरोधी बलों को क्रिया तथा प्रतिक्रिया का बल भी कहा जाता है। प्रत्येक क्रिया के लिए समान परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। क्रिया एवं प्रतिक्रिया सदैव दो भिन्न भिन्न वस्तुओं पर कार्य करती है और न्यूटन का यह जो नियम है यह सर्वव्यापक है। दोस्तों, अगर इसके हम कुछ उदाहरण देखें न्यूटन की गति के तीसरे नियम के, तो आपने देखा होगा कि जब व्यक्ति भूमि पर चलता है या किसी ट्रॉली, हाथ के ठेले को धक्का देकर खिसकाता है तो अपना पेशीय बल लगाता है। यदि व्यक्ति को आगे की ओर जाना है तो वह अपने नीचे पृथ्वी की सतह के पीछे की ओर खिसकाने या धकेलने का प्रयास करता है और पृथ्वी भी इतना ही बल प्रतिक्रिया के रूप में विपरीत दिशा में पाँव पर लगाती है, जिसके कारण व्यक्ति आगे चलता है, हम आगे चल पाते हैं। अगर दूसरा एग्जाम्पल हम देखें कि पानी में तैरने की जब हम बात करते हैं तो जब कोई तैराक पानी में तैरता है तो आगे बढ़ने के लिए आपने देखा होगा वह अपने हाथ और पैरों को मारता है और पानी को पीछे धकेलने का प्रयास करता है। जब पानी को वह पीछे धकेलता है तो पानी भी उसे आगे धकेलता है और इस कारण वह तैरता जाता है। हम देखते हैं कि नाव चलाने पर पानी को पतवारों से पीछे की ओर धकेलने पर पानी नाव पर एक प्रतिक्रियात्मक बल सामने की ओर लगाता है, जिससे नाव आगे बढ़ती है। वायुयान के प्रोपेलर के ब्लेड वायु को पीछे की ओर फेंकते हैं तो वायु द्वारा लगने वाले प्रतिक्रियात्मक बल से वायुयान आगे की ओर बढ़ जाता है। इसी तरह से जब बंदूक से गोली दागते हैं तो गोली पर जितना बल आगे की ओर लगता है उतना ही बल बंदूक के विपरीत दिशा में लगता है। परंतु बंदूक का द्रव्यमान गोली की तुलना में बहुत अधिक होने से बंदूक पीछे की ओर बहुत कम वेग से चलती है और बंदूक चलाने वाले के कंधे को झटका अनुभव होता है। आपने रॉकेट देखा होगा। रॉकेट छोड़े जाते हैं तब रॉकेट के पिछले भाग से गैस अत्यधिक तेज गति से निकलती है। प्रतिक्रिया के फलस्वरूप रॉकेट पर गैस निकलने की विपरीत दिशा में बल लगने के कारण रॉकेट ऊपर उठता है। तो क्रिया तथा प्रतिक्रिया के बल बराबर तथा विपरीत होने पर भी एक दूसरे को निष्प्रभावित नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये भिन्न भिन्न वस्तुओं पर कार्य करते हैं। बराबर तथा विपरीत दिशा में कार्य करने वाले बल केवल तभी एक दूसरे के प्रभाव को नष्ट कर सकते हैं जब ये बल एक ही वस्तु पर एक ही सरल रेखा में कार्य कर रहे हैं उस कंडीशन में। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक कार घर्षण युक्त सड़क पर नियत वेग से गतिशील है तो उत्तर, कार के इंजन के द्वारा बल लगाया जा रहा है। प्रश्न संख्या 101, एक एक किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु पर एक बल एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर का त्वरण उत्पन्न करता है, इस बल को कहते हैं उत्तर न्यूटन। अगला प्रश्न, किसी ट्रेन को उसके ब्रेक निश्चित दूरी से रोकते हैं, यदि ब्रेक का निरोधी बल एक चौथाई कर दिया जाए तो ब्रेक अब ट्रेन को कितनी दूरी पर रोकेंगे? उत्तर चार गुना। अगला प्रश्न, यदि कोई वस्तु समरेखीय बलों के प्रभाव में संतुलन अवस्था में हो तो बलों की न्यूनतम संख्या होगी। उत्तर दो। अगला प्रश्न, कण का त्वरण परिवर्तित होता है जब उत्तर वेग की दिशा व परिमाण परिवर्तित हों। अगला प्रश्न, एक वस्तु चिकने नत तल पर फिसलना प्रारंभ करती है, उसी ऊंचाई से एक वस्तु स्वतंत्र अवस्था में गिरना प्रारंभ करती है। उत्तर दोनों समान चाल से पहुंचती है। अगला प्रश्न, यदि संपन्न त्रिज्या की एक लोहे की गेंद तथा एक लकड़ी की गेंद को निर्वात में समान ऊंचाई एच से छोड़ा जाता है तो जमीन पर पहुंचने में दोनों को समय लगेगा। उत्तर पूर्णतया समान समय। अगला प्रश्न, समान ऊंचाई से गिराया गया एक सिक्का एक कागज के टुकड़े की अपेक्षा अधिक तेजी से गिरता है क्योंकि सिक्के के लिए उत्तर वायु का प्रतिरोध कम है।
अगला प्रश्न, मुक्त पिंड वह होता है जिस पर केवल गुरुत्वीय बल कार्य करता है। अगला प्रश्न, कार के त्वरण का परिमाप अधिकतम होता है। उत्तर, ब्रेक लगाने पर। अगला प्रश्न, प्रकाश का वेग अधिकतम होता है। उत्तर, निर्वात में। अगला प्रश्न, रथ को खींचने में घोड़ा किस बल का प्रयोग करता है? उत्तर, पेशीय बल का। अगला प्रश्न, शुष्क मौसम में ऊनी वस्त्रों को समेटते समय कभी-कभी चिंगारी के साथ चरचर की आवाज़ निकलती है, उसका कारण है? उत्तर, स्थिर वैद्युत बल। अगला प्रश्न, वस्तु पर बल लगाकर किस राशि को नहीं बदल सकते? उत्तर, वस्तु का द्रव्यमान। अगला प्रश्न, एम द्रव्यमान के किसी पिंड को गहरी खान के तल पर ले जाया जाता है तब? उत्तर, उसका भार घट जाता है। अगला प्रश्न, घड़ियों की कार्यविधि किस प्रकार की गति पर आधारित होती है? उत्तर, वक्र रेखीय गति पर। प्रश्न संख्या 116, सर्कस में दौड़ते हुए घोड़े की पीठ पर बैठा घुड़सवार उछलकर पुनः घोड़े पर आ जाता है क्योंकि? उत्तर, गतिशीलता की जड़त्व होती है। प्रश्न संख्या 117, घर्षण रहित फर्श पर चलने के लिए निम्न नियम की सहायता लेनी होगी। उत्तर, न्यूटन का तृतीय नियम, अभी हमने बात की थी। अगला प्रश्न, किसी बल्लेबाज द्वारा क्रिकेट की गेंद को मारने पर गेंद जमीन पर लुढ़कती है, कुछ देर चलने के पश्चात गेंद रुक जाती है। गेंद रुकने के लिए धीमी होती है क्योंकि? उत्तर, गेंद पर गति की दिशा के विपरीत एक बल कार्य कर रहा है। प्रश्न संख्या 119, यदि कोई पिंड नियत संवेग से सीधी रेखा में गतिमान है, यदि उस पर कोई बाह्य बल न हो तो? उत्तर, वेग नियत रहेगा। अगला प्रश्न, फल लगे पेड़ की डाल को जब हिलाते हैं तो उससे फल गिरना किसका उदाहरण है? उत्तर, स्थिर अवस्था में जड़त्व का नियम। तो दोस्तों, ये आज के 120 प्रश्न थे बल एवं गति के नियमों के पाठ से। आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो को अधिक से अधिक देखें जिससे आपकी समस्याओं का समाधान हो सके, आपके प्रश्नों का समाधान हो सके। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें और अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, देखते रहें Baaten Sahitya ki, ओनली ऑन यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's.